जब से एक तक अपूर ने अपने फपुलर शो नागिन 5 के गोशना की है तब ही से इस शो में नजराने वाली एक्टरसिस को लेकर भी चर्चा तेज हो गई है शुरुआत में ऐसी खबरे आई थी कि अगली नागिन बनेंगी हीना खान और दिपिका ककड लेकिन बाद में दिवयांका तिरपार्टी के नाम की काफी चर्चा होने लगी अब दिवयांका खुद सच लेकर सामने आई है टीवी शो ये है महबते में अपने इशिता वाले किरदार से पपुलर होई दिवयांका तिरपार्टी ने एक बादचीत में बताया कि नागिन फाइव में अपने नाम की अफवाएं सुनकर वे खुद हैरान है और उनोंने इस खबर को सीर्य से गलत बताया है उनोंने इस बादचीत में कहा कि उन्हें यह भी नएपटा कि ये अफवाएं कैसे उड़ी है दिव्यांका ने कहा बाकियों को तो पता नहीं लेकिन वे इश्यो का हिस्सा नहीं है इससे पहले नागिन 4 में निया शर्मा और रश्मीदे साही भी नागिन की भूमिका में नजर आ चुकी है बता दे कि दिवेंग कातिर पार्टी एक्टिंग के साथ साथ अब प्रेडूसर का काम भी शुरू कर चुकी है और वे भी लॉकडाउन के दौरान अपने पती विवेक दईया के साथ उन्होंने एक प्रोडक्शन हाउस खुला है और लॉकडाउन के दौरान ही उन्होंने अपने बिजनस वेंचर को अंजाम दिया है टीवी जेकर से जुड़ी ऐसी ही और भी कई खबरे सबसे पहले पाने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटेस्ट और इंटरस्टिंग खबरों के लिए